हेलो फ्रेंड, नमस्कार, welcome to golden share market. मैं हूं अनिल मौर्य और आप लोग देख, देख रहे हैं golden share market की वीडियोज। फ्रेंड्स, इस, इस video में मैं आप, मैं आप लोगों को बताने वाला हूं बुलिश मार्केट क्या होता है, बेरिश मार्केट क्या होता है, बुल बियर क्या होता है। आप लोगों ने यह सिंबल देखा रहेगा, बुल का सिंबल यानी बैल का सिंबल देखा रहेगा, लेकिन एक्चुअल में बहुत सारे लोगों को मालूम नहीं होता कि ये होता क्या है, बुल और बियर का सिंबल क्यों बना रहता है। तो फ्रेंड्स, इस video में यही बताने वाला हूँ कि ये सिंबल क्यों होता है और ये बुल और बियर का मतलब क्यों होता है या क्यों इस मार्केट में ये यूज किया जाता है। फ्रेंड्स, अभी तक हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारे इससे पहले की वीडियो जो भी बेसिक्स ऑफ share market के बारे में है आपको मिल जाए। फ्रेंड्स, अगर इस सब्सक्राइब के बाजू में एक बेल आइकन यानी घंटी होगा उसको भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारी वीडियो आसानी से मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, आइए देखते हैं बुल और बियर का सिंबल होता क्यों है, मार्केट में यूज क्यों होता है। फ्रेंड्स, बुल यानी बैल, बुल मतलब बैल, बैल होता है। और फ्रेंड्स, ये जो बैल होता है ये मार्केट में तेजी को दर्शाता है, यानी बुल जो होता है मार्केट में तेजी को दर्शाता है, यानी मार्केट जब नीचे से ऊपर जाता है तो उस समय बुल को यूज किया जाता है। और जब मार्केट ऊपर से नीचे की तरफ गिरता है यानी मार्केट मंदी के कंडीशन में होता है तो उस समय बियर वर्ड यूज किया जाता है, यानी भालू। ओके, तो फ्रेंड्स, जब कभी जब मार्केट यानी या फिर स्टॉक्स प्राइस नीचे से ऊपर की तरफ जाते हैं तो उस मार्केट को बुलिश मार्केट या Bull Market या बुल रन मार्केट बोलते हैं। तो फ्रेंड्स, ये वर्ड क्यों यूज किया जाता है, क्योंकि बुल यानी बैल जो होता है ऊपर से नीचे की तरफ, सॉरी नीचे से ऊपर की तरफ मारता है, इसीलिए इस यहाँ पे बुल यानी बैल को यूज किया जाता है। यानी मार्केट जब नीचे से ऊपर जाता है तो उस और बैल भी नीचे से ऊपर की तरफ मारता है, इसलिए ये वर्ड यूज किया जाता है बुलिश मार्केट। फ्रेंड, जब कभी जब जब हमारे हमारे देश का या हमारे इंडिया का इकोनॉमी खराब होता है या कुछ सिचुएशन प्रॉब्लम होता है, खराब होता है, तो स्टॉक प्राइस गिरता है यानी मार्केट गिरता है, तो उस मार्केट को बियरिश मार्केट बोलते हैं। यानी बियर यानी भालू, भालू क्या होता है, ऊपर से नीचे की तरफ मारता है, ये इसीलिए यहाँ पे बियर को यूज किया गया है, यानी बियरिश मार्केट बोलते हैं। तो फ्रेंड, जब कभी भी स्टॉक प्राइस गिरता है तो उस मार्केट को बियरिश मार्केट बोलते हैं। फ्रेंड्स, जब कभी जब भी जब हमारे इंडिया का इकोनॉमी बहुत सही होता है, हमारा इंडिया जो भी कंट्री ग्रोथ करता रहता है, तो उस समय स्टॉक प्राइस ऊपर जाते हैं और उस समय जो इन्वेस्टर होते हैं मार्केट में बुलिश होते हैं, यानी वहां पर वो स्टॉक्स को खरीदते हैं, यानी वो लॉन्ग पोजीशन बनाते हैं। ऐसे ही फ्रेंड, जब कुछ परिस्थिति खराब होती है देश की या फिर ग्लोबल या फिर वर्ल्ड की, जैसे कि अभी इस समय सिचुएशन खराब चल रहा है, 2020 में कोरोना का इशू चल रहा है, तो फ्रेंड्स इस समय क्या है, मार्केट तेजी से नीचे की तरफ गिर रहा है, यानी मार्केट बियरिश चल रहा है। तो इस समय जो इन्वेस्टर होते हैं वो मार्केट में पूरी तरह से बियरिश होते हैं और अपने स्टॉक्स को सेल करते हैं या फिर वो शॉर्ट पोजीशन बनाते हैं। तो फ्रेंड्स, इसी तरह से ये बुल और बियर ये वर्ड यूज किया जाता है मार्केट में तेजी और मंदी को दिखाने के लिए। तो फ्रेंड, जब भी आ, मार्केट बुलिश होता है या बुल बुल रन होता है तो उस समय इन्वेस्टर शेयर्स को बाई करते हैं, परचेज करते हैं और होल्ड करते हैं। जब भी स्टॉक्स प्राइस ऊपर जाते हैं तो वो उसको सेल करते हैं। फ्रेंड, जैसे कि अभी आप लोगों को एग्जाम्पल के तौर पे पता रहेगा, आ, मार्केट में कई कई ड्यूरेशन में स्टॉक प्राइस ऊपर ऊपर कंटिन्यू ऊपर जाते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए हम देखेंगे कि दो हज़ार तीन से लेकर 2007 तक का जो बुल रन था, यानी 2000 से लेकर 2003 से लेकर 2007 तक स्टॉक प्राइस कंटिन्यू ऊपर गया था। यानी निफ्टी का प्राइस जो है, निफ्टी जो है 1000 से लेकर 6000 तक गया था, जिसको आप जिसको मेहता हर्षद मेहता बुल रन भी बोलते हैं फ्रेंड्स। इसी तरह से फ्रेंड्स स्टॉक 2016 से लेके 2019 तक स्टॉक्स प्राइस कंटिन्यू ऊपर गया था, जब बीजेपी गवर्नमेंट में आई थी तभी। तो तभी उस समय निफ्टी 7000 से लेके 12400 के आसपास गया था। तो फ्रेंड्स, इस, इसी तरह से जब मार्केट कंटिन्यू नीचे से ऊपर की तरफ जाता है तो उसको बुल रन या बुलिश मार्केट बोलते हैं। फ्रेंड्स, इस तरह से जब कभी स्टॉक्स प्राइस गिरते हैं, कंटिन्यू गिरता रहता है, तो उस समय जो इन्वेस्टर होते हैं वो बेरिश होते हैं और वो अपने शेयर्स को सेल करते हैं, क्योंकि वहां पे वो फियरफुल होते हैं, वहां पे वो डरते हैं कि सिचुएशन क्या होगा, इकोनॉमी क्या होगा, कंपनियों के ग्रोथ का क्या होगा, और अपने स्टॉक्स को सेल करते हैं। तो फ्रेंड्स, ऐसे ही आप लोगों ने बहुत सारा ड्यूरेशन देखा रहेगा बेरिश मार्केट का। जैसे कि एग्जांपल के तौर पे 2008-9 का जो बेरिश बियर रन था, यानी जो उस समय फाइनेंशियल क्राइसिस हुए थे, तभी निफ्टी उस समय 6000 से लेके 2500 रुपए तक आया था, अराउंड 61% तक ड्रॉप डाउन हुआ था मार्केट। तो इसी तरह से फ्रेंड्स, अभी जो सिचुएशन चल रहा है आप लोगों को पता है 2020 में कि कोरोना इशू चल रहा है, कोरोना का पूरा पूरे ग्लोबल पूरे वर्ल्ड में इशू चल रहा है, प्रॉब्लम चल रहा है, सब लोग इससे इस परिस्थिति का सामना कर रहे हैं। तो इस समय मार्केट बहुत तेजी से नीचे गिरा हुआ है, यानी 12,400 के आसपास से 7,800 के आसपास, जब भी मैं ये वीडियो बना रहा हूं तो 7,800 का लो बना के मार्केट इधर ही आसपास खेल रहा है। तो फ्रेंड्स, इस तरह से बुल रन और बियर रन मार्केट में होता है जब भी स्टॉक प्राइस ऊपर जाता है या फिर नीचे गिरता है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप बहुत सारे लोग बोलते हैं कि मार्केट गिर रहा है, इसमें बाई नहीं करना चाहिए, लेकिन वारेन बफेट जो कि वर्ल्ड के सबसे बड़े इन्वेस्टर हैं, इन्होंने ये क्या बोलते हैं, be fearful when others are greedy and be greedy when others are fearful. मतलब जब सब लोग लालच कर रहे हो तो उस समय आप डरो, तभी आप डरो। आप जब भी स्टॉक प्राइस कंटिन्यू ऊपर जा रहा हो तभी आप डरो, तभी मत लो। लेकिन जब स्टॉक प्राइस नीचे गिर रहा हो, यानी जब सब लोग फियरफुल हो तभी आप ग्रीडी हो जाओ, तभी आप लालची हो जाओ, तभी आप स्टॉक प्राइस को खरीदो। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं आपको इस वीडियो के थ्रू बुल रन या बुलिश मार्केट या बियर रन या बियरिश मार्केट क्या होता है समझ में आया होगा। अगर कुछ आपको इसमें क्वेरी हो, कुछ क्वेश्चंस हो, तो आप मुझे इस नंबर पर कांटेक्ट करके पूछ सकते हैं या फिर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। या फ्रेंड्स हमारा कुछ भी सपोर्ट चाहिए आपको stock market में एजुकेशन लर्निंग के लिए या फिर डीमेट अकाउंट के लिए, तो हमारा सपोर्ट आपके साथ हमेशा रहेगा। आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं इस नंबर पर व्हाट्सअप के थ्रू या कॉल के through. Okay friends, thank you.